राजदानी जैपूर के जवाहर कलाकेंदर के शिल्प ग्राम में आयूजित समानांतर साहित्य उत्सव के दूसरे दिन विभिन्न सत्रों में साहित्यकारों ने अपने अपने अनुभव साजा किये प्रगती शील लेखक संग के मुखे संयोजक ईश्मधू तलवार ने बताया कि इस फेस्टिवल के दूसरे दिन कवी राजे जोशी और कहानी का जितेंद्र भातिया समेत अनेक साहित्यकारों ने भाग लिया इस दौरान साहित्यकारों ने इस फेस्टिवल को युवाओं के लिए फाइदे बन्द बताया जो समानांतर साहित्यकारों याभी पैरलल लिटिशर फेस्टिवल जो याईजित के जा रहा है उसका ये तीसरा सरस्करण है और इसमें आज जो है इसमें कई महत्पून सेशन हुए हैं देखिए हमारे समय के जो बहुत शीष कहानीकार और जो कभी हैं वो यहां पर आए हुए हैं तो कुछ लोगों के हमने उनकी जिंद्गी पर उनकी रशनाओं पर बात कर रही है जैसे कल नरे सक्सान जी पर बात हुई थी और आज राजेश जोशी जो की बहुत बड़े कभी हैं और एक जितंदर भाटिया जो की बड़े कहानीकार हैं मैं आज के संदर में जो साहित है इस ऐसे आयोजनों से युवाओं का प्रति साहित प्रति आकर्सम बड़ता है यह एक इस तरह का मंच है जिसके माध्यम से हमारे समय में केवल हिंदी नहीं बलकि राजस्तानी अपने या भारतिय बासाओं में भी साहित किस तरह का लिखा जा रहा है तो विबन बारतिय वासाओं के बीच जो साहित कारों का प्रस पर समवाद है पहो समवाद होता है और हमारे पूरे देश के जो समच्चाइर है या और तरह की कुछ छीजें होती है उननों को समझने का एक अलग तरह मुथा से मिलता है ettr to काई पूचह तो मगहीं लगता है कि युगा पिछले तीन तीसरा ही है तीन साल से मैं देख रहूंगों युओं का लगातार इसकी प्रती आकर्सन बढ़ रहा है वो इसके पीचे कारण यहाए कि जब वो देखते हैं कि लेखक किताब मेरा बताता हूँ legislsun Bay पहले हम किताब पढ़ते नती तैर यह लगता था कि कास इसके लेखक से मिलते कासल है तो कैसा होगा उसीमें मेंचर में जब और यह कटाब भी पढ़ता है और वो लेखक को भी देखता तो उसको अच्छा लगता और एक नए तरीके से जीवन को देखने